Hey hello, welcome to Chemistry Untold. कैसे हैं आप लोग? सो देखिए, एक क्वेश्चन है जो बहुत बार पूछा जाता है, सर कितने Marks लेके आए तो हमारा IIT में सिलेक्शन हो जाएगा, यानी IIT JAM के पेपर में मिनिमम कितने Marks हमें आने चाहिए। फिर एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि सर कितना रैंक लेके आए तो हमें IIT में एडमिशन हो जाएगा। सीधे देखिए, एक बहुत बड़ी सी प्रॉब्लम है कि हमारे बीच में कंफ्यूजन होता है कि रैंक इंपॉर्टेंट है कि Marks इंपॉर्टेंट है, और इस कंफ्यूजन को दूर करूंगा मैं इस वीडियो से, तो, तो पूरा वीडियो एंड तक देखना। सी, सबसे पहले बात करते हैं IIT JAM के बारे में। IIT JAM यानी जितने भी एमएससी से रिलेटेड कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं, IIT JAM हो गया, DU हो गया, BHU हो गया, या जो बाकी के कॉम्पिटेटिव CUCET के कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं। सर ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम ऐसे होते हैं, यूजुअली अगर मैं बात करूँ स्पेसिफिकली IIT JAM के बारे में तो ये 100 Marks का पेपर होता है। सर ये 100 Marks के पेपर में Marks इंपॉर्टेंट नहीं रखता जितना ALL INDIA RANK मैटर करता है। सी अगर आप IIT JAM का पेपर दे रहे हो तो 100 में से आप 70 Marks लेके आओ तो भी कोई गारंटी नहीं है कि आपको IIT मिल जाएगी। वो अलग बात है कि 100 में से 70 Marks लाने पर चांसेस हैं कि आपको IIT मिल जाए, बिकॉज इट ऑल डिपेंड्स कि आप आपने जितने नंबर लाए हैं आपसे आगे कितने लोग हैं। मान लीजिए आपने 65 Marks लेके आए, लेकिन आपसे आगे हज़ार लोग हैं जिन्होंने 65 Marks ज़्यादा लेके आए, 65 से ज़्यादा लेके आए, तो आपका IIT मिलने का चांसेस कम हो जाता है। तो it's not about your marks. Obviously marks से हम कुछ जजमेंट ले सकते हैं, जैसे अगर हम पिछले 5 साल का या 10 साल का ट्रेंड देखेंगे तो हमें एक आइडिया सा आ जाता है, अगर इतने Marks लाएंगे तो इतने तक रैंक आ सकता है, और अगर इतने तक रैंक आ गया तो ये ये IIT मिलने का चांसेस होता है। बट Marks कोई शॉर्ट शॉर्ट गारंटी नहीं देता कि इतने Marks लाने पर आपको IIT मिलेगी ही मिलेगी, क्योंकि ये जो IIT JAM का कॉम्पिटिटिव एग्जाम है इसमें आपका रैंक मैटर करता है। सी देखिए, अगर आप IIT में जाना चाहते हो तो जितने भी IITs हमारे इंडिया में फिलहाल प्रेजेंट हैं उन सबकी अगर मैं सारी सीट्स मिला लूँ, total seats including all the reservation reservated seats या ओपन कैटेगरी की सारी सीट मिला लूँ तो कुछ 600-700 के आसपास आपके पास सीट्स निकल के आती हैं। अब वो डिपेंड करता है कि सीट हर साल बढ़ जाती हैं, कम हो जाती हैं, नए IITs ऐड हुई हैं, पुरानी IITs जो थी उनमें और सीट्स हैं अगर बढ़ जाती हैं, तो कुल ऑन एन एवरेज सात सौ, छः सौ, सात सौ के आसपास सीट्स होती हैं। IISc बैंगलोर जो है वो तो 30 ही स्टूडेंट्स को एडमिशन देता है। अब इसके अलावा NITs हो गया, आईसर्स हो गए। अगर मैं ओवरऑल मिला लूँ तो IIT JAM के पेपर में अप्रॉक्सीमेटली 1500 से 2000 बच्चों का ही एडमिशन होता है ऑन एन एवरेज। मैं राउंड ऑफ करके चीज़ों को बता रहा हूँ, ज़्यादा कम ज़्यादा हो सकता है, डिपेंड करता है, ठीक है। मतलब आपका मैटर क्या करता है, आपको मैटर ये करता है कि आपको Marks नहीं लाना, आपको रैंक लाना है। आप, आप हो सकता है कि आप 70 Marks ला के भी आपको IIT शायद ना मिले, क्योंकि आपसे आगे अगर कितने बच्चे हैं। ये ट्रेंड देखा गया है कि यूजुअली अगर आप 50 से ऊपर Marks लेके आते हो IIT JAM में 100 Marks में से अगर 50 से ऊपर Marks लेके आते हो तो आपके चांसेस बहुत अच्छे खासे होते हैं कि आप टॉप 1000 में रैंक लेके आ जाओगे, 50-55 Marks के अगर आप ऊपर लेके आते हो। अच्छा, क्वालिफाइंग या Cutoff Marks कितना होता है सर? Cutoff तो बहुत ही कम होती है, बच्चे बहुत सारे पास कर देते हैं, लेकिन जो रैंक होता है वो मैटर करता है। सी Cutoff तो 35 के आसपास होती है, 30, 35, 25 इस रेंज में होती है। मतलब पास होने वाले बच्चे बहुत होते हैं, लेकिन वो जो बच्चे पास हुए, मान लीजिए 5000 बच्चे पास हो गए, तो पास हो गए क्या फ़ायदा अगर मेरे को एडमिशन नहीं मिल रहा। तो it's not about your marks. मैं 35 Marks लेके आया, Cutoff 30 थी, मैं पास हो गया, तो क्या फ़ायदा पास होके, आपको रैंक नहीं आया। आपका रैंक मैटर करेगा जब आप एडमिशन लेने के लिए जाते हो। आपको IIT बॉम्बे मिलेगी, आपको IIT दिल्ली मिलेगी, कानपुर मिलेगी, आपको गुवाहाटी मिलेगी, ये सारा सब कुछ डिपेंड करता है कि आपका ALL INDIA RANK कितना आता है, ना कि आपके Marks पे डिपेंड करता है। बट यस, Marks कुछ हद तक हमें बता सकता है। अगर आप 70-80 के आसपास आ जाते हो तो शॉर्ट शॉर्ट गारंटी है कि आपको टॉप IITs मिलने का चांसेस है।
ये तो बात होगी IIT JAM के बारे में। अब बात करते हैं CSIR-NET का। से CSIR-NET इसका अपोजिट चलता है। से CSIR-NET कोई एडमिशन नहीं देता। अगर आप CSIR-NET qualify कर लेते हो तो आपको कहीं एडमिशन नहीं मिलता, बस आपको लेक्चररशिप की गारंटी हो जाती है कि अब आप लाइफ में कभी भी कहीं पर भी जाके लेक्चररशिप ले सकते हो या प्रोफेसर या टीचर बन सकते हो डिग्री कॉलेज में। अच्छा, यहाँ पर एक और Cutoff लगती है। पहले तो CSIR-NET का जो पेपर होता है वो 200 Marks का होता है। अब 200 Marks में दो Cutoff लगती हैं। जो लोअर Cutoff होती है वो लेक्चररशिप के लिए होती है। जैसे मान लेते हैं 80 Marks की Cutoff लग गई, जितने भी बच्चों को 80 से ऊपर Marks मिले, जितने भी बच्चों, अब यहाँ रैंक मैटर नहीं करता, यहाँ मैटर करता है कि आपका Marks उस Cutoff से ऊपर आ जाए। JAM में रैंक मैटर करता था क्योंकि जो टॉप स्टूडेंट आएंगे उनको टॉप IITs मिलेगी, जो नीचे नीचे चलते जाएंगे आपके टॉप इंस्टीट्यूट में जाने का पॉसिबिलिटी या चांसेस धीरे धीरे कम हो जाता है। लेकिन CSIR-NET में उल्टा होता है, आपको बस 80 Marks लेके आना, मतलब Cutoff वेरिएबल होती है, हर साल बदलती रहती है, कभी ऊपर कभी नीचे होती होती है, जाते जाते तो कभी कभी 67 तक चली जाती है और बढ़ते कभी कभी 92 तक चली जाती है। तो पहली Cutoff की बात कर रहा हूँ जो कि लेक्चररशिप के लिए, जिसको LS कहते हैं। दूसरी जो Cutoff होती है वो होती है JRF के लिए, यानी जो बच्चे CSIR-NET को पास कर लेते हैं और JRF की Cutoff को क्रॉस कर लेते हैं वो बच्चे एलिजिबल हो जाते हैं अपने IITs में या कहीं पर भी PhD करने के लिए, और उनको PhD करने की जो तनख्वाह होती है, जो सैलरी के तौर पे CSIR-NET, जो हमारा CSIR है, ह्यूमन रिसोर्स HRD ministry है, वो उनको वो पैसा देती है जिसको हम स्टाइफंड कहते हैं। ये स्टाइफंड कुछ समवेयर अराउंड thirty five, twenty five to thirty five thousand के बीच में होता है। पहले दो साल के लिए कम मिलता है, फिर दो साल के बाद ये बढ़ जाता है, JRF SRF करके होता है। तो दोनों पेपर में डिफरेंस क्या है, इस पेपर में आपको रैंक अच्छा लाना है, यहाँ पे सिर्फ Marks मैटर नहीं करेगा, आपका Cutoff से ऊपर आ गए इससे कोई फायदा नहीं है, और यहाँ पे सिर्फ Cutoff पास करनी है। सी मान लीजिए अगर CSIR-NET का पेपर का Cutoff 80 Marks है और अगर आपको 80.1 भी मिल जाता है तो भी आप नेट क्वालिफाइड हो जाओगे और तो भी आप एलिजिबल हो जाते हो कि सर कहीं पर भी डिग्री कॉलेज में प्रोफेसर बनने के लिए। क्योंकि जब डिग्री कॉलेज में प्रोफेसर के लिए अप्लाई करते हो तो वहाँ ये नहीं पूछते कि आपका LS में नेट रैंक कितना था या आपका JRF में रैंक कितना था, वहाँ सिर्फ इतना होता है कि नेट क्वालिफाइड हो कि नहीं हो, JRF क्वालिफाइड हो कि नहीं हो अगर PhD करने जा रहे हो। और IIT JAM में मैटर करता है आपका रैंक क्या है। It's just like कि जो पहले आएगा उसके पास सारी ऑप्शन ओपन होंगे। जैसे मान लीजिए अगर मैं IIT JAM में फर्स्ट रैंक लेके आता हूँ, अब मेरे पास ऑप्शन है मैं जहाँ उंगली रखूंगा, जिस सीट पे उंगली रखूंगा वो सीट मेरी हो जाएगी। अब मैंने तो एक सीट बुक कर ली, अब मेरे बाद जो आएगा उसके पास एक ऑप्शन कम हो जाएगा, फिर उसके बाद जो आएगा, और ऐसे जैसे जैसे जितने आपसे लोग आगे होंगे उतनी वो सीट्स लेते जाएंगे और आपके ऑप्शंस उतने कम होते जाएंगे। फिर डिपेंडिंग अपॉन जब आपका नंबर आएगा, यानी जब आपका रैंक आएगा, उस समय आपके पास कौन सी सीट अवेलेबल है, कहाँ पे अवेलेबल है, आप उसी हिसाब से डिसाइड कर पाओगे, उसी हिसाब से आप ले पाओगे। तो बहुत सारे बच्चे ही हमसे पूछते हैं। अच्छा, सेम फंडा होता है GATE के लिए। सी GATE का पेपर भी 100 Marks का होता है, 100 Marks के पेपर में आपको सिर्फ Cutoff पास करनी है, लेकिन क्या सिर्फ Cutoff पास करने से चलेगा क्या? नहीं। सी प्रॉब्लम GATE की क्या होती है, GATE का स्कोर यूज़ किया जाता है ONGC में, या जो पब्लिक सेक्टर यूनिट्स होते हैं, पब्लिक अंडरटेकिंग होती है, जो हमारे पास PSUs होती है, नवरत्न जिनको हम कहते हैं, उन कंपनीज में जॉब करने के लिए। अब जी मुझे बताइए, कोई इंटरव्यू के लिए कॉल किसको करेगा? ALL INDIA RANK 1 को करेगा, 2 को करेगा, 10 को करेगा कि ALL INDIA RANK 2000 वाले स्टूडेंट को करेगा? एक तो ONGC, DRDO, ये जो जहाँ पे प्लेसमेंट्स होती हैं इनकी वैकेंसीज बहुत कम आती हैं। आप अगर पिछले 3-4 साल की अगर आप हिस्ट्री देखोगे तो हार्डली बहुत कम आते, उसमें भी टॉपर्स होते हैं जो GATE टॉप कर लेते हैं, GATE all India rank 1 2, उनको ही इंटरव्यू के लिए कॉल आता है। जो बच्चे नीचे लोअर रैंक पे लाते हैं GATE में, जो कम Marks लेके आते हैं, उनको रैंक, उनको तो कॉल ही नहीं, इंटरव्यू के लिए कॉल ही नहीं आता, तो जॉब की तो बात ही छोड़ दो। तो फिर GATE का यूज़ क्या, सिर्फ फिर GATE का यूज़ हो जाता है पीएचडी करने के लिए। अगर आप GATE की क्वाली जो qualifying Marks होता है 100 में से, उसका भी Marks थर्टी थर्टी फाइव के आसपास बहुत कम होता है। JAM और GATE का Marks बहुत कम होता है। तो क्या दोनों पेपर सेम है? जी नहीं, GATE का पेपर थोड़ा डिफिकल्ट होता है, JAM का पेपर थोड़ा सा कंपेरेटिवली ईजी होता है। नेट का पेपर 200 Marks का होता है, नेट में तो बस पास हो जाओ, नहीं पार लगा दो, आपको फिर टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं, रैंक कितना आया फर्क नहीं पड़ता, nobody is going to ask you. वो अलग बात है कि रैंक अच्छा आएगा तो आप पोर्ट्रे कर सकते हो कि भैया मेरा बहुत बढ़िया रैंक आया, मैंने बहुत अच्छा स्कोर किया। GATE के पेपर में अगर आपका रैंक मान लो आपको पी एस यूज़ नहीं मिलते हैं, तो आप GATE के स्कोर को, GATE में जितना भी Marks है, अगर आपका रैंक अच्छा है, कट ऑफ क्वालिफाई कर लिया, you can use it for doing P H D in I I Ts. लेकिन इसमें भी फिर वही प्रॉब्लम हो जाती है कि कोई गाइड आपको सिलेक्ट क्यों करेगा, तो इसमें आपका रैंक, तो देखो मैटर ये करता है, इस पूरे वीडियो का समरी बता दूं, IIT JAM और GATE में आपका रैंक मैटर करता है, Marks कितने लाते हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, आपका रैंक कितना है उससे मैटर करता है। और CSIR-NET का जो पेपर होता है, जहाँ पे कहीं एडमिशन नहीं मिलने वाला, जहाँ जॉब मिलने, वहाँ पे सिर्फ एग्जाम पास कर लो, जो कट ऑफ है उसको क्रॉस कर लो, यही बहुत काफ़ी हो जाता है। इससे आप कहीं पर भी टीचिंग करने के लिए, पीएचडी करने के लिए एलिजिबल हो जाओगे। सो ये क्वेश्चन इतनी बार मुझसे पूछा गया है अब व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे, कमेंट्स में, सर कितना Marks लाए, कितना रैंक मिलेगा, तो ये मिलेगा वो मिलेगा। तो इस वीडियो के थ्रू मैं तीनों कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के बारे में आपको बता चुका हूँ। सेम चीज़ होती है TIFR के साथ, सेम चीज़ होती है CUCET के साथ। सी वो जितने कॉम्पिटिशन जहाँ पे आपको एडमिशन मिलने वाला है वहाँ रैंक मैटर करेगा, और वो वो एग्जाम जिसमें आपको कहीं एडमिशन नहीं मिलेगा, जैसे आपको पास करके डिग्री हाथ में रखनी है, वहाँ पे सिर्फ कट ऑफ पास कर लो, that's more than important. So I hope इस वीडियो से कुछ कंफ्यूजन मैं आपका दूर कर पाया। इस वीडियो को प्लीज़ शेयर कीजिएगा उन स्टूडेंट्स के साथ, क्योंकि बहुत बार अभी भी मेरे पास मैसेज आते हैं, students are not aware about all this things. तो इन, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि उनको भी इन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के बारे में और इनकी कट ऑफ एंड इनके ALL INDIA RANKS के पैटर्न के बारे में पता चले। मिलते हैं फिर और किसी वीडियो में, till then bye bye, take care and God bless you.